तो दोस्तो आज हम बनाएंगे चिचिंडा की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी इसे चचेड़ा भी बोलते हैं आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं प्रीस कमेंट्स करके जरूर बताईएगा तो दिखें मैंने कुछ ताजे चिचिंडा लिए हुए हैं यह कुछ इस तरीके से हैं और बहुत ज्यादा बड़े बड़े नहीं हैं छोटे हैं तो जब भी आप लें ताजे लें मुलाइम लें तो सब्जी आपकी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी चिंडा हमारे सरीर के ल लें कि यह मुलाइम हैं कि नहीं तो इस तरीके से लेंगे तो सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप उमेद करती हुँ अच्छे नहीं बहुत यह अच्छे होगे तो देर न करते हुए रेस्पी बनाना सुरू करते हैं तो देखिए मैं इसके पूरे छिलके निकाल लिये हैं और इन छिलकों को आप चाहें तो खाद बना दें कमलो में डालने के लिए या फिर इनको किसी जानवर को खिला दें आप क्या करते हैं इसके कुछ पीसे इस तरीके से करते हैं तो यदि आप ताजी लोगे मुलाइम लोगे तो बढ़ चमच इतना नमक इससे क्या होगा कि जो इसमें एक अलग सी स्मेल आती है वो दूर हो जाएगी और बच्चे बड़े सभी फ्रेम से खाएंगे इसकी महग की वज़े से कुछ लोग इसको खाना नहीं पसंद करते हैं पर यह इस तरीके से आप देखिए इनको रख दोगे थ की महग दूर हो जाएगी अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं अब हम क्या करते हैं इसको बढ़िया से रगड करके कुछ इस तरीके से हम इसको साफ कर लेंगे बहुत आसानी से हो जाएगा साथ में यह बढ़िया से मुलाइम भी हो जाएंगे यदि मुलाइम होने से इसकी सबजी ब बरतन में निकाल लेते हैं आप देख सकते हो कि मैंने इनको निकाल लिया और अब यह हमारे बढ़िया से सबजी बनाने के लिए तैयार हो गए हैं तो आप इस तरीके से बनाओगे तो सबजी आपकी बहुत बनेगी साथ में सबको बहुत पसंद आएगी यह बरसात की सीज में जो सबजी आती हैं वो सिहत के लिए फायदे बन दोती इधर मैंने क्या किया चार से पांच चमच ओयल लिया ओयल को अच्छे से गरम हो जाने देते हैं इसमें डालेंगे हींग सात्मी इसमें हम लैसन डाल देते हैं यदि आप जो चीज ना खाते हों वो बिलकुल ना कटी हुई एक इंच हद्रग का टुकड़ा डाल देते हैं जिनको मैंने बारीक लंбे-लंbे-左स में डाल देते हैं इसमे एक प्याज इसको इना पत्लप-त्लप किया हुआ है और इसको हम अच्छे से भून लेते हैं हमें बहु ज़़्यादा इसका colour छेंज नहीं करना है क्य तो अब आण उख बदेया है और इसमें हम डालदी पाउडर बिना इसमें हल्दी पाऊडर टाल दिया है अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं sexual करने के बाद में डालेंगे चिछिंडा जिसे चचेडा भी बोलते हैं आप देख सकते हो कि देखने में कितने बड़िया लग रहे हैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं बराबर चलाते हुए तो दोस्तों आपसे एक बहुत जोटी सी रिक्वेश्ट है कि यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं यानि न्यू हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दें साथ में वेल बटन भी प्रस कर दें जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो डालें उसका न बिल्कुल नहीं रखेंगे क्योंकि हम ये सूखी सब्जी बना रहे हैं इसमें पानी डालने की जरूरत नहीं पढ़ती है ये हरी सब्जी आपने आप पानी छोड़ती है ये उसी में पक जाती है लेकिन थोड़ी सी साओधानी की आवसिक्ता होती है यदि आप इनको हाई फ्लेम में पकाऊगे तो ये जल जाएंगी और पकेंगी नहीं फिर हमें पानी डालना पड़ेगा तो उसका सवाथ अच्छा नहीं लगेगा अब बीग बीच में हमें इसको चलाते रहना है और ढख करके हम पकाएंगे और इस तरीके से कुछ मैस करते जाएंगे जिससे कि पानी बिल्कुल न रहे और सब्जी हमारी बढ़िया परफेक्ट सी बन करके तयार हो जाए आप देख सकते हो कि मैंने इसको किस तरीके से चलाया हुआ है गैस का फ्लेम मैंने लो रख कर दिया है और लो फ्लेम में ही हम इसे पकने देते हैं थोड़ी देर के लिए हम फिर इस तरीके से पक गई है और बढ़िया सी सब्जी हमारी तयार हो गई है बहुत थोड़ा सा पकने के लिए बाकी है तो अब इसमें जाएंगे थोड़े से मसाले तो इसमें हम डाल देते हैं एक चम्म जितना धनिया पाउडर साथ मीस में हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर आप जितना चटपटा खाना पसंद करते हो उस हिसाब से इसमें लाल मिर्च डाल सकते हो और अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला चौथाई चम्म जितना बहुत थोड़ा सा डालना है ज्यादा नहीं डालना है और अब इसमें भर करके हम एक चम्म खटाई पाउडर डाल जिससे कि इसमें चटपटा खटा पनाएगा और सबजी हमारी सबको बहुत स्वादिश्ट लगेगी बढ़िया से इसको मिक्स कर लेते हैं चलाते हुए गैस का फ्लेम मैंने लोही किया हुआ हाई नहीं किया हुआ है क्योंकि जो सूखी सबजिया बनती है वो लोग फ्लेम पती ना हो तो इसमें कसूरी मेथी डाल सकते हो उससे विटेस्ट बहुत अच्छा आता है बढ़िया से इसको थोड़ा सा और मिक्स कर देते हैं कुछ इस तरीके से ढख देते हैं गैस का फ्लेम हम कर देंगे बंद तो एक मिनट बाद ही हम इसको चेक कर लेते हैं जिससे की कड़ाई बहुत गरम है और इसमें ये जले ना सब्जी इसलिए मैंने इसको चेक कर लिया अब गयस का फ्लेम बंद करके इसको हम थोड़ी देर पांच मिनट तक इसी तरीके से रख के देते हैं पांच मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे तो सब्जी हमारी देखिए कुछ इस तरीके से बढ़िया सी लाजवाब बन करके तयार हो गई तो इसको हम एक बरतन में निकाल लेते हैं यदि आप इसको थोड़ी सी रसेदार बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसमें एक कप के जितना पानी डाल दें और उस पकने दें क्योंकि बहुत लोगों को ग्रेवी वाली सब्जी पसंद होती है दोस्तों हमारी बढ़िया सी अमेजिंग सब्जी बन करके तयार हो गई है इस सब्जी को आप पूड़ी, पराठा, रोटी, दाल, चावल के साथ खा सकते हो लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हो या लंच डिनर में बना सकते हो बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही स्वाधिस्ट बनी है आप एक बार इस तरीके से जरूर ट्राई करें हमें पूरी उमीद है आपको ये सब्जी की रेस्पी जरूर पसंद आएगी यदि आप लोकी, तुरई, कद्दू ये सब खाना पसंद करते हो तो इससे ये कहीं ज़्यादा स्वाधिस्ट और हिल्दी होती है एक बार आप जरूर ट्राई करें तो दोस्तो ये दिए आपको हमारी वड़या सी चिर्णा की सब्जी की रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम न भूलें दोस्तो वीडियो देखने के लिए तहें दिल से बहुत बहुत धन्यवाद अगली वीडियो में फिर हम मिलेंगे तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर